स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में, और आज हम अपनी इडियम्स की नाइन्थ वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। अरे भाई साहब कहाँ हो, ये रहा। ओके, नाइन्थ वीडियो हम स्टार्ट करते हैं और इससे पहले आठ वीडियोस जो आ चुकी हैं एक अलग से प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है idioms and phrases करके, जाकर आप वहां पर देख सकते हैं आठों वीडियोस। और हर वीडियो के अंदर हम सात मतलब कि पांच पांच इडियम्स कर रहे हैं विद ट्रिक कह लो या फिर कहें कि एक इमेज के थ्रू, एक कहानी के थ्रू हम इनको याद करने की कोशिश कर रहे हैं। तो आओ जरा पहला इडियम हम देखते हैं। पहला जो इडियम है ये है बैक एंड फोर्थ। बैक का मतलब होता है पीछे और फोर्थ का मतलब होता है आगे। तो भैया इनका मीनिंग ही निकालोगे तो मतलब निकलेगा आगे और पीछे। तो आगे पीछे इसका हिंदी मीनिंग भी यही है। इंग्लिश मीनिंग में देखें तो बैकवर्ड एंड फॉरवर्ड। तो ये आपके लिए सुंदर सुंदर इमेज यहाँ पर मैंने लगाई हैं ताकि आप लोगों को याद करने में कोई कष्ट ना हो, और इसकी पीडीएफ भी आप लोगों के लिए प्रोवाइड करवा दी जाएगी। अब आते हैं सेकंड इडियम के ऊपर। सेकंड इडियम है बैड ब्लड। बैड का मतलब होता है बुरा और खून, भैया बहुत ही बुरा खून हो तुम, हैं काहे, क्योंकि तुम्हारी और मेरी शत्रुता है। इंग्लिश में होता है शत्रुता और इंग्लिश में भैया बिटर रिलेशन यानी खट्टे रिश्ते, बहुत एनिमिटी मतलब कि खतरनाक, हम शत्रु हैं हम और तुम, मतलब ये देख रहे हो। इसके लिए आप यहाँ से याद रख सकते हैं। तो ये एक इमेज के थ्रू आप लोगों को इडियम्स इसलिए करवाए जा रहे हैं ताकि आपको याद रखने की जो प्रोबेबिलिटी है काफ़ी टाइम तक रहे, और ये बेटर रहता है इंग्लिश स्पीकिंग के अंदर भी, ताकि आपको याद रहे कि इंग्लिश में आप कोई दुश्मनी ना बोल के एक बैड ब्लड बोल लो वहां पे, ताकि थोड़ा सा इंप्रेशन अच्छा हो जाए ना सामने वाले के ऊपर। तो थर्ड इडियम्स के ऊपर आते हैं। थर्ड इडियम जो है वह है बैग एंड बैगेज। इसका मतलब यहाँ पर अरे आपके सामने इमेज रखा हुआ है कि बोरिया बिस्तर समेट लो भैया, ये वही है बोरिया बिस्तर समेट लो। तो यहाँ है बोरिया बिस्तर समेटो, बोरिया बिस्तर समेत यानी खाली कर दो भैया रूम, या फिर मेरी जिंदगी से बोरिया बिस्तर समेट कर चले जाओ यहाँ से। एक ये हो गया। और यहाँ पर इंग्लिश मीनिंग है विद ऑल बिलोंगिंग्स, यानी सब कुछ समेटो और निकलो पतली गली से। तो ये है third idiom bag and baggage. Idioms जो फोर्थ है वो है बेकर्स डजन। देखिए इसकी एक कहानी है, बेकर्स डजन की कहानी ये है, इसका मतलब होता है संख्या में तेरह, थर्टीन इन नंबर। मतलब कि इसकी क्या कहानी है, थोड़ी सी कहानी सुन लो, आपका भी इंटरेस्ट बन जाएगा इसको याद करने में। एक बार क्या होता है, एक बेकर होता है, मतलब बेकरी में जो बेकर होते हैं ना वो, तो बेकर होता है, तो उसकी दुकान के ऊपर एक ओल्ड लेडी आती है। वो लेडी कहती है कि भाई मुझे ना आपकी दुकान से मुझे सेंट निकोलस एक ये चाहिए, सेंट निकोलस इसको क्या कहते हैं, कुकीज़, सेंट निकोलस कुकीज़ चाहिए। ये पुरानी कथाएं हैं जो अमेरिका में सुनाई जाती हैं।
तो यहाँ पर क्या हुआ, सेंट निकोलस कुकीज़ मांगी तो कहा कि मुझे एक दर्जन चाहिए। उस ओल्ड लेडी ने उस बेकर को कहा मुझे एक दर्जन चाहिए। तो इस जो एक बेकर था उसने एक दर्जन, यानी दर्जन में कितनी होती है बारह, तो बारह ही उसको पकड़ा दी कि लो भैया बारह लो। तो लेडी जो है वो ओल्ड लेडी इतना गुस्सा हुई कि तुमने मुझे सिर्फ बारह ही दी, मैंने तो एक दर्जन मांगा था। तो वहां पर उसे एहसास हुआ कि जो बाकी की जो दुकानें हैं वो बारह के साथ उसको कुछ और एक्स्ट्रा दे देते थे, लेकिन इस दुकानदार ने, इस बेकर ने उसको देने से मना कर दिया। फिर वो जो लेडी है वो उसको शराब दे के चली जाती है। इसके बाद इस बेकर की दुकान भैया इतनी ख़राब हो जाती है हद से भी ज़्यादा। इसको मतलब टेंशन होती है कि अब क्या करें, अब क्या करें, मेरी दुकान तो चल नहीं रही है, मेरी सारी जो कुकीज़, जो केक, जो भी जो भी बना रहा हूँ वो सारे ख़राब हो जा रहे हैं, कोई कस्टमर नहीं आ रहा है, बुरी बहुत बुरी हालत होती है। फिर एक दिन इसके रात के सपने के अंदर, अरे भैया क्या, अरे बाबू ये रहा, तो इनके रात के सपने में ये सेंट निकोलस आते हैं और ये कहते हैं कि देखो तुम्हें एक्स्ट्रा देने में कुछ नहीं जाता। ये कहते हैं कि मैं एक्स्ट्रा किस लिए दूँ, जितना मुझे रुपया दिया जाता है मैं उतना ही तो देता हूँ ना, मैं कम देता हूँ ना मैं ज़्यादा देता हूँ। तब जब इनके सपने में ये सेंट निकोलस आते हैं, इनको समझाते हैं, तो अगले ही उसके अगले ही पल ये अपनी दुकान में जाते हैं और जो भी इनसे जब एक दर्जन मांगता तो उससे लिए एक प्लस करके देते ही है। अब ये बात बहुत तेज़ी से फैली वहाँ पर कि भैया वो दर्जन को वो तेरह गिन रहा है, यानी बारह ना करके उसमें वो तेरह चीज़ें दे रहा है। तो यहाँ पर उसकी दुकान बड़ी अच्छे से चलने लगी और यहाँ से आया बेकर्स डजन। एक कहानी है, देखो आपके लिए मैंने एक कहानी याद करी है, मतलब मैंने सर्च किया कि बेकर्स डजन का मतलब होता तो है संख्या में तेरह, लेकिन होता क्यों है, इसके पीछे एक कहानी पढ़ी मैंने, तो ये कहानी थी। तो बेकर्स डजन याद रह जाएगा, संख्या में तेरह, इंग्लिश में मीनिंग होता है थर्टीन इन नंबर। अब ये ये तो लगता है कि हर एक को आता ही होगा। Be born with a silver spoon in one's mouth, यानी मुंह में चांदी की चम्मच लेके पैदा होना। भैया एक बच्चा जो मुंह में चांदी की चम्मच लेके पैदा हो रहा है तो उसका मीनिंग पता है क्या निकलता है? उसका मीनिंग है बहुत ही बहुत ही ज़्यादा रईस परिवार में पैदा होना। मतलब उसको जीवन में क्या कष्ट करना है, क्या कष्ट नहीं करना है। देखो यार आ, उसकी लाइफ तो सेट है ना, हम कहते हैं यार वो तो भैया बहुत ही मतलब एक धनी परिवार में पैदा हुआ है, इसने तो क्या ही देखे होंगे। I think एक एक्ट्रेस है, उनका नाम याद नहीं आ रहा मुझे, कौन है, चंकी पांडे की जो अनन्या पांडे, हाँ चंकी पांडे की बेटी जो है अनन्या पांडे, उन्होंने कहा मेरे आ, पिता ने बहुत स्ट्रगल किया है, उनको धर्मा प्रोडक्शन ने कभी, तो वहाँ पर जो गली बॉय के अंदर गली जो मूवी थी वहाँ पर जो एक एक्टर थे वो बैठे थे, उनका नाम याद नहीं आ रहा, वो कहते हैं कि जहाँ से आपका स्ट्रगल शुरू होता है ना वहाँ से हमारा स्ट्रगल ख़त्म हो जाता है। तो ये एक बात बोली थी, be born with a silver spoon in one's mouth, तो धनी परिवार में पैदा होना। तो यहाँ पर इसका इंग्लिश मीनिंग है to be born in a rich family. तो ये थे आज के पांच इडियम्स। कौन कौन से हैं एक बार, अरे फिर से यहाँ पर, अच्छा मैंने लिखे नहीं है, यहाँ पर सारे ही हो जाते हैं यहाँ पर, क्लियर। तो ये पांचों इडियम्स हैं, इसके लिए आपको पीडीएफ मिल जाएगी और वहाँ पर आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। कहाँ मिलेगी पीडीएफ? टेलीग्राम के चैनल पे, उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है। साथ ही साथ फेसबुक के ग्रुप पे, फेसबुक के पेज पे, सब जगह आप लोगों को ये चीज़ प्रोवाइड करवा दी जाएगी और सबके डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक दिए हैं, जाकर ज्वाइन कर लीजिए। और पसंद आया है तो कुछ तो भैया क्या करो, लाइक करो, किसको, वीडियो को, और शेयर करो किसको, वीडियो को, और चैनल को, और सब्सक्राइब भी करो भैया, किसको, अरे चैनल को। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you for watching this video.